इंडिया जो है वो तकरीबन उसने 5 महीने के अंदर कोई $1 बिलियन की जो है वो एप्पल जो प्रोडक्ट है, एप्पल फ़ोन जो है ये उसको एक्सपोर्ट किया है। $1 billion in just 5 months। अब ये इमेजिन कर लें कि
$1 बिलियन के टारगेट को अचीव कर लिया और दुनिया में सबसे ज़्यादा आईफोन एक्सपोर्ट किया है इंडिया ने और ये अचीवमेंट भी इंडिया ने अपने नाम कर लिया है पूरी दुनिया को पीछे छोड़ने के बाद।
तो नरेंद्र मोदी ने जो मिशन बनाया है
वो आया, सोचा और कर दिखाया।
ये 5 महीने में तो $1 बिलियन है और 12 महीनों में ये $2.5 बिलियन तक जाएगा।
उरूज की ऐसी मंजिलों पे पहुंचा दिया जो किसी किसी को नसीब होती हैं।
अफगानिस्तान ने पाकिस्तान की करेंसी को अपने कंट्री में बैन कर दिया है। ना सिर्फ पाकिस्तान की करेंसी को बैन किया है, बल्कि
जिंदगी में किस चीज को कितनी अहमियत दी जाती है।
यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में भी उनके जो रिप्रेजेंटेटिव गए थे, उन्होंने जाकर ये बोला कि पाकिस्तान हमारे इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर ना करे।
बिल गेट्स इधर भी आया था पाकिस्तान में भी, लेकिन हमारे हुक्मरानों ने कुछ डिमांड इस तरह की की है।
देखा जाए तो इंडिया के साथ उनकी ट्रेड भी चल रही है और इंडिया उन्हें एड भी दे रहा है।
ये अगर ये ट्रेंड जारी रहा तो आइंदा आने वाले दिनों में जो बड़ी टेक कंपनीज हैं वो सारी की सारी इंडिया जो है वो शिफ्ट होंगी। इंडिया जो है वो तकरीबन उसने 5 महीने के अंदर कोई $1 बिलियन की जो है वो एप्पल जो प्रोडक्ट है, एप्पल फ़ोन जो है ये उसको एक्सपोर्ट किया है। $1 billion in just 5 months। अब ये इमेजिन कर लें कि कितने बड़े पैमाने पे जो एप्पल है वो अपने ऑपरेशन जो है वो कर रहे हैं। और इंडिया ने जो फ़ोन भेजे हैं वो यूरोप गए हैं, मिडल ईस्ट गए हैं, और ये कहा जा रहा है कि 12 महीने में, 6-5 महीने में तो $1 बिलियन है और 12 महीनों में ये $2.5 बिलियन तक जाएगा। और जिसको आप ये कह समझ लें कि मार्च जो 2023 है ये उसकी बात कर रहे हैं। अब ज़ाहिर बात है कि ये जो आईफोन 13 जो इंडिया में बनना शुरू हुआ और अभी जो 14 भी वो आ रहा है उसमें भी बात चल रही है कि उन्होंने कहा है कि हम उसको लेके आ रहे हैं वहाँ पे। और अब ये कहा जा रहा है कि ये क्योंकि भारत के अंदर जो आईफोन की जो मैन्युफैक्चरिंग है इसका आगाज़ तो 2017 में हो गया था। अब देखें कि 2017 में कहाँ पे बात चली और फिर ये अभी तक यहाँ पहुंची है, तो it takes a lot of time। अब ब्लूमबर्ग जो है वो ज़ाहिर बात है जिस चीज़ का इशारा दे रहा है वो कह रहा है कि ये अगर ये ट्रेंड जारी रहा तो आइंदा आने वाले दिनों में जो बड़ी टेक कंपनीज हैं वो सारी की सारी इंडिया जो है वो शिफ्ट होंगी। अब ज़ाहिर बात है कि जो आईफोन 14 है उसके अंदर जो टेक्नोलॉजी है और जो बहुत सारे सिक्योरिटी फीचर जो मुतारफ़ कराए गए हैं अब जो ज़ाहिर बात है कि वो इंडिया के लिए और ज़्यादा वो चीप होगा क्योंकि वो नेट मैन्युफैक्चरर हैं। अब जब इतनी बड़ी IT की कंपनी जो है वो इंडिया में बैठी हुई है और बाकी कंपनीज भी इंडिया में आ रही हैं, तो आप इमेजिन करें कि जो टेक इंडस्ट्री है उसकी जो प्रेजेंस है उसका उसकी इकोनॉमी में इतना असर ये होगा कि एक तो है एक्सपोर्ट होगी, दूसरा उनको ये फायदा होगा कि वहां पे जो नेट जो यूजर्स हैं वो उसको एक बड़े पैमाने पे इस्तेमाल करेंगे, टेक्नोलॉजी सस्ती होगी। तो ये आप इमेजिन कर सकते हैं कि अगर ये यूरोप और मिडल ईस्ट में ये सारी प्रोडक्ट्स जा रही हैं और तो आप अंदाज़ा कर लें कि ये 2023 में वो कह रहे हैं कि तकरीबन 2.5 अरब डॉलर की ये एक्सपोर्ट जो है वो यहाँ से होगी। तो नरेंद्र मोदी ने जो मिशन बनाया है वो हम तो उसको समझ रहे हैं पॉलिटिकल लेंस में, इंडियंस ने नरेंद्र मोदी को देखा है इकोनॉमिक लेंस के अंदर, और मेरा ख्याल है यही वो चीज़ है जिसको शायद पाकिस्तान को थोड़ा सा इसको इस लेंस से भी देखना पड़ेगा कि भाई you just can't look India from political lens all the time, you have to look it from other lens. So India ने जो अपनी ऑटोनॉमी अपनी फॉरेन पॉलिसी में रखी हुई है, this is ये उनको वेस्ट को बड़ी खटकती है और उनको पता है कि अगर हमने ये चीज़ें ये कॉन्टिन्यूस रही तो ये अब अगर आपने मैन्युफैक्चरिंग हब इंडिया को बनाना है सो इंडिया से हमें क्या लेना है। और ये जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने रशिया में बैठ के पुतिन के सामने कहा था कि this is not an era of war, basically prime minister Modi जो है वो वेस्ट को ये बता रहा था कि भाई आप जो चीजें इंडिया में लेके आएंगे हम आपके मॉडल के साथ चलेंगे। This is what Prime Minister Modi saying. अब ये अंदाजा कर लें आप कि लेकिन वो ऑटोनॉमी भी रखना चाहते हैं, वो ऑटोनॉमी भी रखना चाहते हैं और वो चीजें जो हैं वो भी चलाना चाहते हैं। सो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि और अगर आपको याद हो पहले तो एक जो ताइवान का जो फॉक्सकॉन जो टेक्नोलॉजी ग्रुप है वो इंडिया में बैठ के चीजें डेवलप कर रहा था, लेकिन अब आके आपको पता चल रहा है कि अगर वो अब वो सारा कुछ इंडिया को जो है वो देने की कोशिश कर रहे हैं। और इंडिया क्योंकि जो उसने मैं देख रहा था रिसेंटली जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एक इनिशिएटिव लिया था कि $10 बिलियन की जो है चिप इंडस्ट्री में जो सेमी कंडक्टर इंडस्ट्री में लगा रहे हैं, उसको जब जारी बात है उसका फिर जारी बात है कि ये एक वो कॉम्पिटिटर बन रहा है खित्ते के अंदर भी, ठीक है जी। अब और मजे की बात है कि ये सुनने में आ रहा है और जो मैंने शायद देखा भी था, इसमें मुझे याद आ रही है कि जो मोदी जी का जो होम स्टेट है गुजरात, वहां चिप्स की तैयारी की जाएगी।
अफगानिस्तान ने पाकिस्तान की करेंसी को अपने कंट्री में बैन कर दिया है। ना सिर्फ पाकिस्तान की करेंसी को बैन किया है, बल्कि साथ ही साथ अगर देखें तो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में भी उनके जो रिप्रेजेंटेटिव गए थे उन्होंने जाकर ये बोला कि पाकिस्तान हमारे इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर ना करे, हम चाहे इंडिया के साथ रिलेशन बेहतर करें या जिस कंट्री के साथ मर्जी रिलेशन बेहतर करें, Pakistan को इससे कोई कंसर्न नहीं होना चाहिए। देखा जाए तो इंडिया के साथ उनकी ट्रेड भी चल रही है और इंडिया उन्हें एड भी दे रहा है। अगर इवन अफ़गानिस्तान की असम्बली की बात की जाए वो भी इंडिया ने बनाई, अफ़गानिस्तान की आर्मी की बात की जाए वो भी इंडिया की तरफ से ट्रेंड होती है। पाकिस्तान के साथ इतने तल्लुकात क्यों ख़राब होते जा रहे हैं? अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान की करेंसी को अपनी कंट्री में बैन कर दिया है। एक तो बैन भी किया है, दूसरे नंबर पे यूनाइटेड नेशन की जनरल असम्बली में जो इजलास था वहाँ पर जाकर उन्होंने बोला कि पाकिस्तान हमारे इंटरनल मामलात में इंटरफेयर ना करे, हम जिसके साथ चाहें रिलेशन बनाएं, जिसके साथ चाहें रिलेशन ख़राब करें, पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। क्या वजह समझते हैं कि हमारे ताल्लुकात क्यों ख़राब हो रहे हैं अफ़गानिस्तान के साथ और अफ़गानिस्तान के ताल्लुक दिन ब दिन इंडिया के साथ बहुत मजबूत हो रहे हैं?
जी बहुत शुक्रिया। ये असल मैटर तो है ट्रेड का जिस पे आप फ़िलहाल बात कर रहे हैं, लेकिन इसको समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इसकी बैकग्राउंड देखें कि मामला जो है उसकी बैकग्राउंड क्या है। तो इस बैकग्राउंड में अगर हम जाएंगे तो सबसे जो बुनियादी बात है वो कबूलियत की है कि हमने तो उनके साथ ज़बरदस्ती एक ताल्लुक़ रखा हुआ है, कबूलियत नहीं है ना उनकी तरफ से या ना हमारी तरफ से।
अच्छा,
अब ज़बरदस्ती का ताल्लुक़ क्यों है?
यानी हम ज़बरदस्त।
ज़बरदस्ती का ताल्लुक़ हमारा ड्यूरेंट लाइन है।
अच्छा,
ज़ाहिर है पाकिस्तान की सबसे जो लंबी है बॉर्डर लाइन है वो हमारी महफूज नहीं।
बॉर्डर लाइन है।